Samsung Galaxy M30S September में launch होने वाला है ये phone massive battery capacity के साथ में आएगा जो लोग battery से ज़्यादा परिशान रहते हैं जो heavy user है उनको ये phone परिशान नहीं करेगा इस phone को पूरा दिन heavy use करने पर भी battery खत्म नहीं होगा According to leaks, ये phone gradient blue color setup के साथ में आएगा ये phone M30 का improve version होगा इस phone में triple rear camera setup मिलेगा और आपको इस phone में rear mounted fingerprint sensor देखने को मिलेगा इस phone का जो main sensor होगा वो confirm तो कर दिया गया है कि इस phone में आपको 48 megapixel का camera देखने को मिलेगा लेकिन इसमें Samsung का खुद का GW1 वाला sensor या फिर Sony का IMX586 वाला sensor दोनों में से क्या मिलेगा ये confirm नहीं किया गया है बाकी के जो दो camera होंगे वो wide angle lens और depth sensor वाला होगा बात करें इस phone के massive highlights की तो इसका जो battery capacity होगा वो काफी ज़्यादा powerful battery देखने को मिलेगा इस phone में आपको 6000 mAh की battery देखने को मिलेगी जो की पूरा दिन आपका अच्छा साथ देने वाला है M30S में आपको मिलेगा 6.4 इंचेस का full HD plus infinity U display और इस phone में आपको exynos का 9610 SOC मिलेगा ये phone 6GB RAM 128GB internal memory के साथ में आएगा ये phone run करेगा android pipe पे pricing के बात करें तो ये phone mid range वाला होगा जिसका price 15-20,000 के आसपास हो सकता है तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करें share करें और subscribe करके बेल आइकट को भी दवा दे ताकि मेरा नया वीडियो upload होने पर आपको latest notification मिल जाए